में आपके बहुत-बहुत स्वाग है करता हूँ प्रिया दर्शका आज मैं आपको बताने जा रहा हूं तृला रासिका रासिफल मंगल ग्रह के गोचर के उपर मंगल ग्रह तूला रासिवालों के उपर क्या असर डालने वाला है 18 अगस्त से और 3 अक्टोबर तक मंगल गरह अभी तक सिंग रासी में गोचर कर रहे हैं यानि कि आपकी आवे मैंने जन्म कुनली बनाई है आप देख लिए आपकी रासी जो है जहां 7 अंग लिखावा है वो आपकी रासी है तुला रासी और अभी तक मंगल जहां 5 अंग है वहां थे वहां पर बहुत बढ़िया इसकी मंगल की एक आदस के मंगल बहुत अच्छे थे लेकिन अब मंगल जो है ठारा अगस्त से 3 अक्टूबर तक मंगल गरह व्यभाव यानि कि जहां 6 अंक है बारवा भावन में रहेंगे बारवे भावन में रहेंगे तो इसका प्र द्रिश्टि से अधरी भाव देखेंगे यानि कि प्राक्रम को देखेंगे पावर को देखेंगे साथ में चोटे भावन यहां सात्वी द्रिष्ट्टी से मंगल गरह छटे भाव को देखेंगे यह सत्रों का भवन साथ में रिण का भवन है तो यहां पर द्रिष्टी रहने से कैसा रहे और साद में आठवी द्रिष्ट्टी मंगल गरोग की है वो आपकी पड़ेगी सब्तम्भवन पर यहां पर मंगल की एक रासी बनती है मेश रासी और इस मेश रासी में ही देवगुरु ब्रस्पति हैं और जहां पर 11 अंक लिखावा है यानि कि आपके पंचम में सनी गरोग हैं अगर सनी से आप गिंती करेंगे ब के मालिक है सँर्म के मालिक है मंगल गरोग तो सनी गरोग और मंगल गरह का छे- mouse बन रहा है साथ में देवगुरु ब्रस्पति हैं धन के कारक हैं संतान के कारक हैं भाग्य के कारक हैं शुकों के कारक हैं sa carry schателя संपति के पर बना देवक गुरु बिरस्पत्य के साथ भी 6-8 का संबंद बना रहे हैं ग्यान के मालिक हैं तो मंगल गरह जब 6-8 का संबंद बनाएंगे मंगल गरह जो हैं उर्जा है तागत है मंगल्ग गरह समाज के अंदर संमान दिलाते हैं और व्यक्ति के ऊपर रुण भी बहुत चड़ाते हैं तर्जा चड़ाते हैं और साथ में property के मालिक मंगल गरह करने वाले मंगल गरह हैं तो बारवे भवन में जब ये विदेश का भवन है साथ में ये सयन भवन भी है खर्चे का भवन भी है बारव भवन आपको यहां पर खर्चा अधिक करवाने वाले हैं अनावस्य खर्चा आपका बड़ेगा तुला रासी वालो आप आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे पैसे पे और साथ में जो विदेश में रहते तुला रासी वाले वहां पर भी आपका खर्चा अधिक होगा लेकिन बाद विबाद से आपने बचना है बाणी पे पावर पे आपने कंट्रोल लखना है जल्दबाद जी नहीं करनी है मंगल ग तुला राची वालो अपने उपर और जो विदेश में रहते हैं वहां पर बाद विबाद से बचना किसी से पंगा मोल ने लेना आपने और साथ में यह सयन भवन भी है तो निंद्रा जब आप रात को सोईंगे तो निंद्रा में भी आपको बेचेनी होगी सयन कक्ष में आ यहां पर देते हैं साथ में मंगल गरह की जो चौती द्रिष्टी है वह आपके पड़ेगी तीसरे भवन पे तो यहां पर प्राक्त्रम अधिक होगा बिल पावर तो बढ़ेगी आपकी पावर अधिक बढ़ेगी महिनत अधिक करेंगे तेकिन साथ में जो कुटम हो सकता है नहीं योजनाओं में आपके कोई कम ही आ सकती है जो आप योजना बना रहे हों उनमें कोई दिकते आ सकती बिगनबादा आ सकती है कोई आपका पार्टनर आपका सयोगी आपके कामों में अर्चन पैदा कर सकता है जो आपसे छोटा है तो यह योग भी आपका बन तो आपका पैसा डूब सकता है इसलिए सोच समझ करके विचार से आपने लेना और साथ में गाड़ी जो आप चलाते हैं या गाड़ी लेना चाहते हैं तो सोच समझ करके ही बाहन चलाएं में और स्पीट में काड़ी लेन चलाएं और यहान के रोग आपको परिशान कर सकते हैं यह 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 ऊर बन रहा पदा भी आपके पास आएगी मंगल गरौत देंगे लेकिन खर्चा अधिक होने के योग बनते हैं मंगल की जो एक रासी है वह बनती है आपके साथे भवन में और साथे भवन पर द्रिश्टी पढ़ने से यहां पर जो पार्टनर्शिप के काम भूंगे वह काम आप सोच में थोड़ा हलकी फुलकी मतभेद होने की समस्यां बनेगी यहां पर द्रिश्टी पढ़ने ऐसे यहां पर राहू भी बैठेवें साथमत देवक गुरु बिरस्पति आपकी समस्याओं का हल करेंगी ऐसे नहीं है कि बहुत बड़ी समस्याइं आएगी लेकिन आपने मंगल जो है कहीं भी जब अच्छे भाव मेंने बैठते मंगल गई जो है कन्या रासी मंगल की सुत्र रासी है जब भी कोई ब्यक्ति अगर अपने सुत्रू के घर में चला जाएगा वहां पर क्या समस्याइं होगी जगड़ा होगा और जहां वो देखेंगे वहां पर कुछ ने क सब्सक्राइब आप कम कर सकते हैं अपनी बाणी के दबार है ठीक है और साथ में रोजगार के लिए भी बढ़िया है जब बिल पावर बढ़ेगी थोड़ा भागय का साथ भी आपको मिलता रहेगा मंगल गरह इतनी मुसीवत आपको नहीं देंगे और साथ में जो भी आप के कोड कचरी के मामले हैं वो थोड़ा फस सकते हैं कोड कचरी मामलों में थोड़ा मुसीवत आपको मंगल गरह दे सकते हैं और यहां पर करजा किसी को नहीं देना आपने बिलकुल भी पैसा नहीं देना पैसा कहीं फसाना नहीं आपको जब भी मंगल और छटे भाव को दे आपने बातों को बिल्कुल भी नहीं बताना है अगर आप अपने मित्र से बताएंगे तो कहीं न कहीं नजरबादा का यूग भी बनता है संतान संबंदों में जो विद्यारति पठन पाठन के लिए पठन पाठन करते हैं क्योंकि यहां पर मंगल के जो दूसरी रासी है वह बनती है कुटम भाव में मतभेद की स्थिक्यावी आएंगी कि मंगल का जब योग नहीं मंगल बारवे चलेगे और साथ में दामपत्य जी दूड आपके उपार रहेगा यह योग बनेगा विद्यारति लिए पठन पाठन के उर्जा रहेगे लेकिन चिर्चड़ापन आपको परिसान करेगा भागय का साथ मिलेंगे नौकरियों में चैंजिंग बिल्कुल न करें व्यापार में दोरह आप बिल्कुल भी चैंजि क्योंकि आपके राच्चे से बार्वे हैं मंगल गरह होना अच्छा नहीं होता है यहां पर मंगल गरह के लिए आप बंगल के जब भी करा सकते हैं घर में गर्मन के सब्स्रकर घरा मत सब्रसाइक करें प्रसाथ पाड के दिन और आपकी कीर्ति हनुमान जी बढ़ाएंगे युझे मुसीबत दूर करें सुन्दर कान कर सकेंगे तो मंगलवार के दिन दो लापरत रहेगा अभी के लिए मुझे अनमात दीजे नमशकार जैमाता दी